नमस्कार दोस्तों, gharelu khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों आज की इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोग को बताएंगे कि 5 जून 2020 को चंद्र ग्रहण लगने वाला है। साथ ही साथ इस दिन ज्येष्ठ मास की पूर्णिमा है और Vat Purnima Vrat भी है। बहुत से लोगों के मन में दुविधा है कि कैसे ज्येष्ठ पूर्णिमा के व्रत करें और Vat Purnima Vrat कैसे करें। ग्रहण लग रहा है, ग्रहण एक्चुअली में ग्रहण चंद्र ग्रहण है तो रात्रि में लगेगा, लेकिन उसका सूतक काल 9 घंटे पहले लग जाता है, तो क्या हम पूजा पाठ कर सकते हैं या नहीं। दोस्तों इसी बात की संपूर्ण जानकारी हम देंगे कि आप चंद्र ग्रहण के दिन 5 जून 2020 को ज्येष्ठ पूर्णिमा का व्रत या जो लोग वट पूर्णिमा का व्रत कर रहे हैं वो पूजा पाठ कैसे करेंगे, पूर्णिमा तिथि कब से कब तक रहेगी, संपूर्ण जानकारी देंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। दोस्तों स्कंद और भविष्य पुराण के अलावा अन्य ग्रंथों में भी ज्येष्ठ पूर्णिमा का विशेष महत्व बताया गया है। आमतौर पर इस दिन से श्रद्धालु गंगा जल लेकर अमरनाथ यात्रा के लिए निकलते हैं। हिंदू धर्म में पति की लंबी उम्र के लिए वट सावित्री व्रत किया जाता है। हर साल यह व्रत देश के कुछ हिस्सों में ज्येष्ठ महीने की अमावस्या को तो कुछ हिस्सों में पूर्णिमा को किया जाता है, लेकिन स्कंद पुराण और भविष्योत्तर पुराण में ज्येष्ठ महीने की पूर्णिमा पर ही इस व्रत को करने का विधान बताया गया है। इस बार वट सावित्री व्रत के लिए बहुत ही अच्छा संयोग बन रहा है। इस बार 5 जून को वट सावित्री व्रत किया जाएगा। इस दिन तिथि, बार और नक्षत्र के संयोग से सर्वार्थ सिद्धि योग बन रहा है। वहीं सूर्य चंद्रमा की स्थिति से सिद्ध नाम का एक और शुभ योग भी बन रहा है। हालांकि 5 जून को ग्रहण लग रहा है, वो ग्रहण चंद्र ग्रहण है, तो आप दिन में पूजा पाठ आराम से वट पूर्णिमा का कर सकती। इसके साथ साथ ही ज्येष्ठ मास की पूर्णिमा का महत्व बहुत अधिक बताया गया है। इस पर्व पर तीर्थ स्नान, दान और व्रत करने का महत्व बताया गया है। इन सब के प्रभाव से मनोकामनाएं पूरी होती है, हर तरह के पाप और दोष दूर होते हैं, साथ ही पुण्य फल भी मिलता है। इस पूर्णिमा पर भगवान शिव, पार्वती, विष्णु जी और वट वृक्ष की पूजा का विशेष महत्व है। इसलिए ज्येष्ठ महीने की पूर्णिमा को धर्म ग्रंथों में बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया है। ज्येष्ठ महीने की पूर्णिमा तिथि को तीर्थ स्नान के साथ ही तर्पण और श्रद्धा अनुसार अन्न एवं जल का दान किया जाता है। ऐसा करने से पितर तृप्त होते हैं। ज्येष्ठ की पूर्णिमा पर सुबह जल्दी उठकर तीर्थ स्नान करना चाहिए। उसके बाद सूर्य को अर्घ देकर पितरों की शांति के लिए तर्पण करना चाहिए। इसके बाद ब्राह्मण भोजन और जल दान का संकल्प लेना चाहिए। साथ ही यह दिन उन लोगों के लिए भी बेहद महत्वपूर्ण है जिनका विवाह होते होते रुक जाता है या वैवाहिक जीवन में किसी प्रकार की कोई बाधा आ रही हो, तो ऐसे लोगों को इस दिन सफ़ेद कपड़े पहनकर शिव जी का अभिषेक करना चाहिए। भगवान शिव की पूजा हर समस्या को दूर करती है।
अब चलिए जान लेते हैं वट पूर्णिमा पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है। तो इस दिन शुभ मुहूर्त 5 जून को रात्रि में तीन बजकर सत्रह मिनट से शुरू होकर 6 जून की मध्य रात्रि में बारह बजकर इकतालीस मिनट को समाप्त हो जाएगा। अतः व्रती 5 जून को दिन में किसी भी समय श्रद्धापूर्वक वट वृक्ष, यमराज और सावित्री माता की पूजा कर सकते हैं। साथ ही साथ जो लोग ज्येष्ठ पूर्णिमा का व्रत मतलब स्नान तर्पण दान करना चाहते हैं वो लोग भी दिन भर कर सकते हैं। मुहूर्त दिन भर का है। वहीं मैं बता दूं कि चंद्र ग्रहण रात्रि ग्यारह बजने के बाद लगेगा, इसलिए आप अपने मन में कोई भी भ्रम न रखें, आराम से आप अपने पूजा पाठ में ध्यान लगाएं। तो दोस्तों आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.